नमस्कार, आदाब, मैं खुशबू अख्तर और आप देख रहे हैं Pal Pal News। दोस्तों, हमास ने इजराइल को घुटनों पर ला दिया है, या फिर साफ कहना सही होगा कि इजराइल ये जंग हार चुका है, क्योंकि लगातार दो महीने से ज्यादा हो चुके हैं इस जंग को, और इस जंग में कोई पिट रहा है, थक रहा है, फाइनेंशियली बैंकरप्ट हो रहा है, तो वो सिर्फ इजराइल है। और आज तो टर्की के राष्ट्रपति ने भी सभा में कह दिया कि इजराइल अब अकेला पड़ चुका है इस जंग में, उसे फंडिंग्स नहीं मिल रही, सपोर्ट नहीं मिल रहा, उसके असला बारूद खत्म हो रहे हैं और उसका दिल कहे जाने वाले टैंकों को तो कब्रिस्तान में बदल दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, खबर सामने आ रही है कि 180 टैंकों को अब तक हमास के मुजाहिदीनों ने ढेर कर दिया है। गाजा में कब्रिस्तान का जो टैंकों का कब्रिस्तान लगा हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमास ने दावा किया है नए वीडियो जारी करके कि इजराइल में अब तक 180 टैंक तबाह कर दिए गए हैं और ये जो जंग है अब हमास का खूंखार चेहरा सामने आ रहा है, जिससे ये पूरा का पूरा जंग और भी ज्यादा खतरनाक, खौफनाक और जंगी होता हुआ दिखाई दे रहा है। मजबूत सिर्फ हमास है यहाँ पर, आपको इस बात को याद रखना होगा। जैसे कि 7 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो 7 अक्टूबर से लेकर आज तक पूरी तस्वीर बदल चुकी है। हमास को आतंकी कहने वाले भी अब उसे लड़ाका कहने पर मजबूर हो चुके हैं। गोदी मीडिया ने भी अपनी हेडलाइनों को बदलना स्टार्ट कर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, साफ तौर पर कहा जा रहा है कि कैमरे पर वीडियोस जारी करके बताया जा रहा है कि टैंकों का कब्रिस्तान देखिए। इस वीडियो को जारी करते हुए लिखा गया है कि अब ये जंग और भी ज्यादा जंगी हो चुकी है और 180 टैंकों को नेस्ते नाबूद कर दिया गया है। अब एक छोटे से मेथड से समझते हैं कि इजराइल के कब्रिस्तान वाले टैंकों की संख्या के साथ-साथ इस बात का अंदाजा लगाना कितना आसान हो जाता है कि कितने सिपाहियों को भी अब पूरी तरीके से नेस्ते नाबूद कर दिया गया है। तो हम मोटा-मोटी अगर 180 की अगर हम बात करते हैं, 180 की अगर हम बात करते हैं तो 180 को 180 टैंक का मतलब ये है कि मोटा-मोटी तेरह, तेरह जो उसके सिपाही हैं, मतलब 6 उसके अंदर, 7 उसे फॉलो करने के लिए, उसको प्रोटेक्शन देने के लिए, तो टोटल बनता है 13। 13 को अगर आप उन 13 को अगर आप 180 से गुना करेंगे तो आपका बनता है 2340, 2340। तो मोटा मोटी अगर हम इस बात का गणित समझे तो 180 टैंकों में दो, 2340 सैनिकों को ढेर कर दिया गया है, जिसके बारे में आपको कोई नहीं बताएगा क्योंकि मीडिया ने अपना सुर बदला हुआ है। इन लोगों ने भी अपनी जो सच्चाई है उसे ना बताने की कसम खाई है। उन्होंने भी इस बात की कसम खाई है कि वो इजराइल की तरफ से पिट्ठू बनकर आपको इजराइल की खबरें बताएंगे, इजराइल के कहे गए नैरेटिव को बताएंगे। यहाँ तक कि बड़े-बड़े चैनल्स भी इजराइल के प्रोस्पेक्टिव को रखकर गाजा को जिस तरह से प्रिटेंड कर रहे हैं और पूरी दुनिया बार-बार हर मीडिया चैनल को बेनकाब होते हुए देख रही है। यहाँ साफ तौर पर लिखा है कि क्लिप सामने रखी गई है, जो कि वीडियो आपने भी देखा, उस वीडियो के तहत पूरी तरीके से प्लान करके इस टैंकों को नजदीक जाके, यानी गोरिल्ला वॉर के को की सोची समझी साजिश के साथ उन्हें उड़ाया गया। आप देख सकते हैं कि ये टैंक है, उस टैंक को इतनी नजदीक से उड़ाया गया है। इसे गोरिल्ला टेक्निक बोली जाती है, जो कि वॉर में काम आती है। और अक्सर जब बात आती है वॉर की, तो वॉर प्रकरण के बारे में यहाँ मारा गया, वहाँ मारा गया, इतनी सारी टेक्निक्स होती हैं। उन सब में गोरिल्ला टेक्निक जो होती है वो सबसे खौफनाक और ख़तरनाक होती है। और उस टेक्निक का इस्तेमाल करके आईडीएफ को घुटनों पर ला दिया है। आपको बता दें कि किस तरीके से पूरी खबर की अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करें मार्कावा टैंक, उसका दिल कहा जाने वाला, इजराइल का सबसे मजबूत साथी, इजराइल के लिए दिल, इजराइल का सब कुछ। लेकिन एक महीने पहले अगर आप जाते हैं तो धू धू करके हमास के मुजाहिदीनों ने उसे ठिकाने लगा दिया और इजराइल के दिल का क्या हुआ वो आप तमाम वीडियो में देख चुके हैं। एक बार फिर से देखिए उन दिल का कैसे दिवाला निकाला है हमास के मुजाहिदीनों ने। एक बार इस वीडियो पर नजर डाल दीजिए, उसके बाद तफसील से इस खबर पर बात करेंगे। तो दोस्तों, आपने देखा ये वीडियो, इस वीडियो में दिल का कैसे दिवाला निकाला गया है उसके सबूत हमने आपके सामने रख दिए। अब बात करते हैं मार्कवा टैंक की। अब खुद मीडिया चैनल के रिपोर्ट्स में लिखा जाने लगा है कि दिल कहा जाने वाला मार्कवा टैंक में क्या ऐसी खराबी है, क्या ऐसी कमी है, क्या वो बेकार है और कैसे 50 से ज़्यादा टैंक ने को जो है वो हमास ने पूरी तरीके से नेस्ते नाबूद कर दिए। यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया है कि हमास ने इजरायली मार्कोवा टैंक को खत्म कर दिया और अपने दावे के साथ उन्होंने वीडियो भी पोस्ट किया और उस पोस्ट करने के साथ साथ ड्रोन से कैसे मार्कोवा टैंक को गिराते हुए दिखाए गए, ये सब हमने आपको दिखाया है तमाम वीडियो में। लेकिन इसके साथ साथ आपको इस बात पर गौर करना चाहिए कि फिलिस्तीनियों के साथ कैसे कैसे सुलूक इजराइल कर रहा है एयर स्ट्राइक के जरिए, ये भी आपके सामने है। और इस जंग में अकेला पड़ने के बाद भी सत्ता जाने के डर से आम लोगों का खून बहाकर अपने आप को हीरो समझने वाला नेतन्याहू भी पूरी तरीके से बेनकाब हुआ है। उसके बेनकाबी के सबूत इस खबर में छुपे हुए हैं कि कैसे उसके टैंकों की खराबी, कैसे उसके दिल का दिवाला हमास के मुजाहिदीनों ने निकाला है और उस दिवाले की वजह से अब जो उसके सिपाही हैं वो भागते हुए नजर आ रहे हैं। पैरों में पड़ पड़ के वो जान बचाने की बात कर रहे हैं। उनका सामान हमास के मुजाहिदीन पूरी तरीके से कब्जा कर ले रहे हैं। उनकी चीजों को पूरी तरीके से, उनके बैरकों को उड़ाया जा रहा है। तबाही ही तबाही मची हुई है। हथियारों को कब्जे में लिया जा रहा है। फील्ड कमांडर्स के रूम को उड़ा दिया जा रहा है। सैन्य ठिकानों पर लगातार गोलीबारी हो रही है। माइंस बिछा बिछा कर आईडीएफ के ठिकानों को उड़ाया जा रहा है। बूम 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 जिस तरीके से वहां हर सेकंड का माहौल बन चुका है, आईडीएफ के लिए खुद अपनी जान बचाना मुश्किल हो चुका है। किस तरह से आईडीएफ के बेस को रॉकेट से उड़ाया जा रहा है, तमाम स्नाइपर्स को मार डाला जा रहा है। इन्हीं सब के चलते ये बात तो कहना ही रह जाती है कि इजराइल हार चुका है। इजराइल हार चुका है, मोरली भी, फाइनेंशियली भी, फंडिंग्स बंद हो चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद ऐंठ के चलना है और कहना है कि मैं हीरो हूं, मैं ही इजराइल को पूरा अपने नक्शे कदम पर चलाऊंगा। और इस बात पर गौर कर लेना आपके लिए जरूरी है कि नेतन्याहू की इस सनक की वजह से इस बात पर अब इजराइल के लोगों का भी विश्वास उठ चुका है और विश्वास उठने की वजह से पांच लाख से ज्यादा इजरायली खुद भाग चुके हैं वहां से। अरबों डॉलरों का उनको नुकसान हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद वो तो रोना बस इस बात का रो रहे हैं कि हमें सीज फायर, चाहे पूरी दुनिया बोले कोई हमारे साथ हो या ना हो, हम तो नहीं करेंगे, हम तो मासूमों की जान लेते रहेंगे हमास को ख़त्म करने के नाम पर। हमास को बार बार नए नए तरीके से कहा जा रहा है, बताया जा रहा है, लेकिन उसने भी अपनी मुस्तैदी के साथ दिखा दिया हक और बातिल की लड़ाई को अगर ईमानदारी से लड़ा जाए तो इजराइल जैसे ढीठ मक्कार देशों को भी घुटने पर आना पड़ता है।